Hi friends, welcome to channel auto space और मैं हूं सुरजीत। auto space चैनल में आपको स्वागत करता हूं। आज के वीडियो में हम लोग डिस्कस करेंगे गाड़ी के air brake सिस्टम में जो ddu या air dryer रहता है, वो air dryer का छिकनी या टेक्निकल नेम जो है साइलेंसर, उसमें से एयर निकल नहीं रहा है। तो बहुत सारे व्यूअर्स का ये कमेंट भी ये था कि आ, सर बताइए कि air brake सिस्टम में जो air dryer के में छिकनी रहता है उसमें हवा छींक नहीं रहे बाहर। तो इसका मतलब ये होता है कि जब air brake सिस्टम में प्रेशर ज़्यादा हो जाता है उस कंडीशन में क्या है, एक्सेस प्रेशर air dryer या ddu से बाहर निकल जाता है। तो उसको हम नॉर्मल भाषा में छिकनी कहते हैं, यानी बाहर छिकता है एयर प्रेशर। तो आज हम लोग इस वीडियो में डिस्कस करेंगे छिकनी से हवा क्यों नहीं छिक रहे बाहर, उसका पीछे क्या रीज़न है और क्या क्या पोर्शन हमको चेक करना चाहिए इस प्रॉब्लम में। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। वीडियो की शुरुआत में आपको बता दें, छिकनी से जो एयर बाहर नहीं छिक रहा है इसके पीछे टोटल दो कारण है। एक कारण हो सकता है जो आपका जो एयर कंप्रेसर है वो सफिशिएंट एयर सिस्टम में बिल्डअप नहीं कर पा रहा है, और दूसरा है कि आपको air dryer या ddu में कुछ प्रॉब्लम है। तो दोनों पोर्शन लेके डिस्कस करेंगे और इसका पीछे कौन कौन कारण से आपको पता चले, यानी क्या क्या आप चेक करेंगे जिसके कारण आपको पता चलेगा मेरा एयर प्रेस कंप्रेसर में प्रॉब्लम है या ddu में प्रॉब्लम है। तो पूरा डिटेल्स इस वीडियो में आपको बताऊंगा ताकि आपको समझने में सुविधा हो जाए जो एक्चुअल प्रॉब्लम कहाँ पे है और हमको क्या करना चाहिए। तो वीडियो के एंड तक बने रहिए। ऑलरेडी air dryer और air brake सिस्टम का सारे कंपोनेंट लेके बहुत सारे वीडियो हमारे चैनल में ऑलरेडी बना हुआ है। air brake सिस्टम हो, air dryer हो, हर एक कंपोनेंट का वीडियो बना हुआ है और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक भी दिया हुआ है, आप जाके जरूर चेकआउट करें। और coming back to the point, बहुत सारे व्यूअर्स के कमेंट था कि air dryer या छिकनी से हवा बाहर नहीं छिक रहे। तो फर्स्ट रीज़न ये हो सकता है कि अगर आपको एयर कंप्रेसर में प्रॉब्लम है, यानी आपका एयर कंप्रेसर जो है वो बराबर एयर बिल्डअप नहीं कर पा रहा है सिस्टम में। आप सभी जानते होंगे यूनिवर्सली आपको गाड़ी में जो air brake रहता है उसका मैक्सिमम प्रेशर जाता है एट पॉइंट वन बार और cut in pressure seven point one bar. Cut out pressure क्या होता है, एट पॉइंट वन बार के ऊपर जब एयर प्रेशर होता है तो वो बाहर चिकनी से बाहर एग्जॉस्ट हो जाता है एयर प्रेशर, यानी सिस्टम में एट पॉइंट वन बार ही रहते हैं। और seven point one bar cut in pressure बोला जाता है। सेवन पॉइंट वन बार जब प्रेशर डाउन हो जाता है तब जाके फिर हमको एयर सिस्टम में एयर चार्ज होना शुरू हो जाता है। तो ये हो गया कट इन और कट आउट प्रेशर। सो बाहर छींकने का मेन कारण है कि आपको एयर कंप्रेसर, अगर आपका गाड़ी में एयर प्रेशर बिल्डअप नो नहीं हो रहा है तो उसका पीछे एयर कंप्रेसर भी आ, कारण हो सकते हैं। कैसे आप चेक करेंगे, मान लो आप गाड़ी स्टार्ट किया और रेस करके अब एयर प्रेशर भर रहा है गाड़ी में, आप जरूर ध्यान देंगे एयर प्रेशर जो गेज है पैनल बोर्ड में और गेज के ऊपर, अगर आपका गेज एट पॉइंट वन बार नहीं जा रहा है, उसका पहले ही गेज स्टॉप हो जा रहा है, यानी गेज चढ़ना बंद हो जा रहा है, मतलब six point seven, seven point five तक ही जा रहा है मैक्सिमम, उसका आगे एयर प्रेशर जा ही नहीं रहा है। तो इसका मतलब है कि आपका एयर कंप्रेसर में कुछ प्रॉब्लम है, एयर कंप्रेसर एट पॉइंट वन के ऊपर एयर प्रेशर बिल्डअप नहीं कर पा रहा है। अगर ऐसा प्रॉब्लम हो तो आपको इजीली समझ जाना चाहिए जो आपका जो प्रॉब्लम है वो एयर कंप्रेसर में है। तो आप इजीली एयर कंप्रेसर को ओवरऑल कर सकते हैं, या एयर कंप्रेसर के ऊपर जो इनलेट और एग्जॉस्ट के लिए जो डिस्चार्ज वाल्व रहता है, जिसको हम रीड वाल्व बोला जाता है, वो रीड वाल्व आप चेंज करके देख सकते हैं। तो ये हो गया एक पार्ट। सेकेंड पार्ट है कि अगर आपका एयर गेज में एट पॉइंट वन के ऊपर जा रहा है, मान लो एक कट आउट प्रेशर है एट पॉइंट वन बार, अगर आप बार बार चेक कर रहे हैं तो eight point five, eight point seven, eight point four, मतलब एट पॉइंट वन से मैक्स तक जा रहा है। इसका मतलब है कि आपका एयर कंप्रेसर जो है बिल्कुल सही है, बट प्रॉब्लम जो है वो ddu या Air Dryer में है। तो उस कंडीशन में अगर आपको गाड़ी बहुत पुराना हो, जिसका कारण हो सकता है जैसा ddu या Air Dryer बहुत दिन से सर्विसिंग नहीं हुआ होगा, तो वहाँ पे जो अनलोडर वाल्व रहता है, अनलोडर वाल्व को आप खोल के इजीली साफ कर सकते हैं। तो मेरे हिसाब से नब्बे परसेंट केस में ऐसा होता है कि अनलोडर वाल्व के अंदर पानी या ऑयल होने के कारण वाल्व जो है वो रास्ट होकर जंग पड़ जाता है, यानी जाम हो जाता है। इसके कारण आपको एयर प्रेशर वहाँ से रिलीज नहीं हो पाता है। अब इजीली आपको अनलोडर जो वाल्व है वो वाल्व आप इजीली खोल के उसको ओवरऑल करके, यानी वाल्व वगैरह जो है उसको बढ़िया साफ़ करके और वाल्व का जो बॉडी है वो भी बढ़िया साफ़ करके अगर आप लगा देंगे तो आपको फिर एयर प्रेशर जो एक्सेस होता है वो वहाँ से छींकना चालू हो जाएगा। इसके बावजूद भी अगर नहीं होगा तो आप ज़रूर कंप्रेसर से लेके अप टू air dryer या एयर ddu तक ज़रूर आपको लाइन चेक करें, कहीं पे लाइन तो दबा तो नहीं है। अगर एक्सेस बिल्डअप हो रहा है इसका मतलब कि सिस्टम के लिए खतरा है, क्योंकि ज़्यादा प्रेशर बिल्डअप होगा तो हमारा आगे जाके air brake system फेल हो सकता है, या air brake सिस्टम का जो पाइपलाइंस है या टैंक में जो सेफ्टी वाल्व है वो ख़राब होने का चांसेस ज़्यादा है। सो अगर ऐसा प्रॉब्लम रेस हुआ और अगर आपका सामने ऐसा प्रॉब्लम है तो ज़रूर दोनों चीज़ को बढ़िया चेक कीजिए, और ये दोनों रीज़न छोड़ के और बाकी कोई रीज़न हो ही नहीं सकते। सो फर्स्ट है हमारा कंप्रेसर पार्ट चेक करेंगे। अगर एयर प्रेशर ज़्यादा बिल्डअप नहीं होगा तो हम कंप्रेसर पार्ट को चेक करेंगे। अगर कंप्रेसर पार्ट ठीक है, यानी air pressure eight point one bar के ऊपर जा रहा है, eight point five six seven तक जा रहा है, फिर भी हमारा एयर प्रेशर छिकने से रिलीज नहीं हो रहा है, इसका मतलब आपको ddu में प्रॉब्लम है। तो ddu का प्रॉब्लम यह है कि आपको अनलोडर वाल्व खोल के उसको बढ़िया वॉश करके फिर लगा देना है, तो आपका सिस्टम सही हो जाएगा। तो I hope इस वीडियो से आपको डाउट क्लियर हो गया होगा, और जिस आ, लोगों ने मुझे कमेंट किया था ऐसे ऐसा प्रॉब्लम है तो उनका भी डाउट क्लियर हो गया हो गया होगा जो आ, क्या क्या प्रॉब्लम हो सकता है और हमको क्या क्या चीज़ चेक करना चाहिए। अगर वीडियो अच्छा लगे तो जरूर वीडियो को लाइक शेयर करना और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा देना ताकि ऐसा इन्फॉर्मेटिव वीडियो आपके पास जरूर पहुँचे। और मैं आपको आखिरी में ये बता दूं, अगर आपको गाड़ी का कोई भी चीज़ लेके कोई भी कमेंट करना है या कोई भी जानकारी चाहिए, आप ज़रूर मुझे कमेंट कीजिए, मैं आपको कमेंट का जवाब ज़रूर दूंगा। So thank you for watching the video.